दोस्तों, एक नहीं दो नहीं, लगातार 4 विकेट लेकर दुनिया के सबसे खतरनाक गेंदबाज Bumrah ने न केवल बांग्लादेश के बल्लेबाजों को दिन में तारे दिखाते हुए उनका घमंड चकनाचूर किया, बल्कि इंटरनेशनल क्रिकेट में 400 विकेटों का महारिकॉर्ड अपने नाम कर कपिल देव, जहीर खान और हरभजन सिंह जैसे दिग्गजों की बराबरी कर डाली है और अपनी खौफनाक गेंदबाजी से पूरी दुनिया का दिल जीत लिया। तो आखिर कैसे 4 गेंद में 4 विकेट लेकर Bumrah ने बांग्लादेश को अपने सामने नतमस्तक होने पर मजबूर कर दिया? उनकी खौफनाक गेंदबाजी से लेकर उनका वह कभी न टूटने वाला रिकॉर्ड, सब कुछ हम आपको दिखाएंगे। लेकिन उससे पहले यदि आप भी Bumrah के फैन हैं तो हमारी इस वीडियो को दिल से एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों, भारत और बांग्लादेश के बीच पहला टेस्ट मुकाबला चेन्नई के मैदान पर खेला गया। इस मुकाबले में भारतीय टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए बांग्लादेश के सामने अपने 10 विकेट खोकर 376 रन बना पाई। जवाब में उतरी बांग्लादेश की टीम भारत की खतरनाक गेंदबाजी लाइनअप के आगे 149 रनों के ही ऑल आउट हो गई और सभी बल्लेबाज पवेलियन लौट गए। jaspritbumrah की कातिलाना गेंदबाजी देखने को मिला। एक के बाद एक Bumrah ने 4 विकेट झटक कर टीम की कमर तोड़ दी और इसी के साथ jaspritbumrah ने कई रिकॉर्ड तोड़ते हुए नया कीर्तिमान रच दिया और पूरे क्रिकेट जगत में डंका बजा दिया। जी हां दोस्तों, स्टार तेज गेंदबाज jaspritbumrah ने बांग्लादेश के खिलाफ पहले टेस्ट मैच की पहली पारी में अपने क्रिकेट करियर का एक अहम मुकाम हासिल किया। Bumrah ने पहली पारी के दौरान इंटरनेशनल क्रिकेट में अपने 400 विकेट पूरे किए और ऐसा करने वाले छठे भारतीय तेज गेंदबाज बन गए। Bumrah ने अपने 400 विकेट इतनी पारियों में लेकर हरभजन सिंह को पीछे छोड़ दिया। Bumrah ने बांग्लादेश के खिलाफ पहली पारी में जैसे ही हसन महमूद को 9 रन के स्कोर पर viratkohli के हाथों कैच आउट करवाया, उन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट में अपने 400 विकेट पूरे कर लिए। Bumrah ऐसा करने वाले छठे भारतीय तेज गेंदबाज बन गए। इंटरनेशनल क्रिकेट में 400 या उससे ज्यादा विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज कपिल देव, जहीर खान, जवागल श्रीनाथ, मोहम्मद शमी और ईशांत शर्मा हैं। अब Bumrah भी इन दिग्गजों की लिस्ट में शामिल हो गए। जी हां, अब हम आपको बता देंगे इस लिस्ट में सबसे पहला नाम कपिल देव पाजी का है, जिन्होंने 687 विकेट अपने नाम किए हैं। वही इस लिस्ट में दूसरा नाम जहीर खान का है, जिन्होंने अपने क्रिकेट करियर में 610 विकेट हासिल किए हैं। इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर आते हैं जवागल श्रीनाथ, जिन्होंने अपने क्रिकेट करियर में 551 विकेट हासिल किए हैं। वहीं इसी लिस्ट में चौथे नंबर पर मोहम्मद शमी, जिन्होंने 448 विकेट लिए हैं। वहीं पांचवें नंबर परेशान शर्मा, जिन्होंने 434 विकेट अपने नाम किए हैं। अब इस लिस्ट में छठवें नंबर पर jaspritbumrah का नाम शामिल हो गया है, जिन्होंने 400 विकेट अपने नाम कर लिए हैं।
jaspritbumrah ने यह कारनामा 400 विकेट लेने का केवल 227 पारियों में किया, जबकि भज्जी ने ऐसा 237 पारियों में किया था। अब भारत की तरफ से इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे कम पारियों में 400 विकेट लेने वाले गेंदबाजों की लिस्ट में Bumrah 5वें नंबर पर आ गए, जबकि भज्जी अब छठे नंबर पर खिसक गए। इस मामले में पहले नंबर पर ashwin है, जिन्होंने 216 पारियों में 400 विकेट लिए थे। वही आपको बता दें, भारत के लिए सबसे कम पारियों में 400 इंटरनेशनल विकेट लेने वाले गेंदबाज की बात करें तो इस लिस्ट में सबसे पहला नाम ravichandranashwin का आता है, जिन्होंने 216 पारियों में 400 विकेट लेने का कारनामा किया था। दूसरे नंबर पर कपिल देव है, जिन्होंने 220 पारियों में 400 विकेट अपने नाम किए थे। तीसरे नंबर पर मोहम्मद शमी का नाम शामिल है, जिन्होंने 224 मैच में 400 विकेट लिए थे। 400 विकेट लिए थे। वही चौथे नंबर पर अनिल कुंबले का नाम है, जिन्होंने 226 मैच में इस कारनामे को अपने नाम किया। और अब पांचवें नंबर पर jaspritbumrah का नाम शुमार हो चुका है, जिन्होंने केवल 227 पारियों में यह बड़ा मुकाम हासिल किया है और इसी के साथ हरभजन सिंह को भी पीछे छोड़ दिया है। तो दोस्तों, देखा आपने jaspritbumrah ने कैसे नया कृतिमान रच दिया। लेकिन अब आप क्या लगता है, भारतीय टीम पहला टेस्ट मैच बांग्लादेश के खिलाफ जीत पाएगी या नहीं? नीचे कमेंट करके जरूर बताइए और ऐसी ही नई नई वीडियो के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।
बांग्लादेश के खिलाफ पहले टेस्ट मैच के दूसरे दिन jaspritbumrah, akashdeep और mohammedsiraj ने की ऐसी खतरनाक गेंदबाजी जिसे देख पूरी दुनिया में हाहाकार मच चुका है। इन तीनों गेंदबाजों ने मिलकर बांग्लादेश के केवल टॉप ऑर्डर को ही ध्वस्त नहीं कर दिया, बल्कि पूरी टीम को चारों खाने चित्त कर दिया। इन तीनों की खतरनाक गेंदबाजी के बाद पाकिस्तान के दिग्गजों ने बड़े और चौंका देने वाले बयान दिए हैं। तो किसने क्या कहा है उसका वीडियो हम आपको जरूर बताएंगे, लेकिन उसके लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। और अगर आप भी भारतीय टीम की खतरनाक गेंदबाजी से प्रभावित हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, ये तो हर किसी को पता है कि भारत और बांग्लादेश के बीच पहला टेस्ट मुकाबला चेन्नई के मैदान पर खेला जा रहा है। इस मुकाबले में भारतीय टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए बांग्लादेश के सामने पहली पारी में 376 रनों का विशाल स्कोर बनाया। भारत की तरफ से ashwin ने 113 रनों की लाजवाब पारी खेली, तो वहीं ravindrajadeja ने भी 86 रन बनाए। यहां तक कि yashasvijaiswal ने भारत के लिए 56 रनों का योगदान दिया। आपको बता दें, दूसरे दिन का खेल जब शुरू हुआ तो भारत की पारी बहुत जल्द ही समाप्त हो गई, लेकिन जब मैदान पर बांग्लादेश के बड़े बड़े बल्लेबाज भारतीय गेंदबाजों की परीक्षा लेने आए तो भारतीय गेंदबाजों ने उनको उनकी औकात दिखाते हुए ऐसा बुरा हाल किया कि वो तो कहीं मुंह दिखाने लायक भी नहीं रह गए। जी हां, बांग्लादेश को ये लक्ष्य हासिल करना इतना आसान नहीं था। jaspritbumrah की आग उगलती हुई गेंद बांग्लादेश के बल्लेबाजों को बिल्कुल समझ नहीं आई। स्टंप तोड़ गेंदबाजी करते हुए पहले ही ओवर में jaspritbumrah ने जाकिर हुसैन को क्लीन बोल्ड कर भारत को पहली बड़ी सफलता दिला दी, तो उनसे भी दो कदम आगे निकलते हुए उनके चेले akashdeep ने अपने पहले ही ओवर में बांग्लादेश के दो बल्लेबाजों को लगातार दो गेंदों पर क्लीन बोल्ड कर लंच ब्रेक से पहले ही टीम की कमर तोड़ दी। लंच ब्रेक के बाद एक बार फिर jaspritbumrah और mohammedsiraj ने टीम इंडिया को मैच में वापसी कराई।
मुशफिकुर रहीम को पवेलियन का रास्ता दिखाकर बांग्लादेश की टीम को ध्वस्त कर दिया और मैच में बांग्लादेश की टीम बहुत पीछे हो गई। टीम इंडिया मैच में पूरी तरह से हावी हो चुकी थी। केवल 40 रनों के ही स्कोर पर बांग्लादेश के 5 बल्लेबाज पवेलियन जा चुके थे। ऐसा लग रहा था कि भारतीय गेंदबाजों के कहर के सामने बांग्लादेश तो 100 रन भी नहीं बना पाएगी और घुटने टेक जाएगी। और ऐसी ही कातिलाना गेंदबाजी से तो जहां एक तरफ बांग्लादेश डरा सहमा था, तो वहीं पूरा क्रिकेट जगत में भारतीय गेंदबाजों का डंका बजने लगा। यहां तक कि पाकिस्तान के बड़े बड़े दिग्गज भी भारतीय गेंदबाजों का प्रदर्शन देखकर काफी हैरान हुए और फिर एक ऐसा बयान दिया जिसे सुनकर आपके भी दंग रह जाएंगे। तो चलिए अब हम आपको सुनाते हैं किन किन दिग्गजों ने क्या कुछ कहा है भारत की गेंदबाजी पर। सबसे पहले वसीम अकरम ने बात करते हुए कहा कि Bumrah, सिराज और akashdeep ने जबरदस्त गेंदबाजी की। ashwin जडेजा की बल्लेबाजी के बाद इन तीनों गेंदबाजों ने बांग्लादेश को घुटनों पर ला दिया। ये कोई आसान काम नहीं, लेकिन जब Bumrah हो तो आप ये उम्मीद कर सकते हैं, इसलिए इन्हें दुनिया का नंबर 1 गेंदबाज भी कहा जाता है। इन्हें बखूबी मैच को पलटना आता है। Bumrah की वजह से टीम इंडिया अक्सर मुकाबला जीत जाती है। उन्हीं की वजह से बांग्लादेश का मैच में बहुत बुरा हाल देखने को मिला। टीम इंडिया नंबर 1 टीम यूं ही नहीं कही जाती। वहीं दोस्तों शोएब अख्तर ने बात करते हुए कहा कि भारत कि भाई मैं तो भारतीय गेंदबाजों को सैल्यूट करना चाहूंगा। बांग्लादेश की टीम को akashdeep, Bumrah और सिराज ने ऐसी धूल चटाई जो कभी किसी ने सोचा नहीं था। इन गेंदबाजों ने भारत को मैच में जबरदस्त वापसी कराई। बांग्लादेश के भी बल्लेबाज इन तीन गेंदबाजों के आगे टिक नहीं सके। जबरदस्त गेंदबाजी का नजारा देखने को मिला। बड़े ही आसानी से भारतीय टीम पहले टेस्ट मुकाबला जीत सकती है और इस मैच के असली हीरो हो सकते हैं jaspritbumrah. वो दुनिया के सबसे खतरनाक गेंदबाजों में गिने जाते हैं। वहीं दोस्तों शाहिद अफरीदी ने बात करते हुए कहा है कि भारतीय खिलाड़ियों ने पहले टेस्ट मैच में ज़बरदस्त खेल दिखाया। पहले ashwin और जडेजा का तूफान देखने को मिला तो फिर गेंदबाजों में Bumrah के साथ भारतीय गेंदबाजों ने लाजवाब प्रदर्शन दिखाया। इसलिए कहने और करने में बहुत डिफरेंस है। बांग्लादेश जितनी भी बड़ी बड़ी बातें कर ले, लेकिन सच्चाई यही है कि भारत को हराना ऑलमोस्ट नामुमकिन है और बांग्लादेश तो अभी कभी भी ये टेस्ट मैच नहीं जीत सकती, चाहे वो कितने भी हाथ पैर मार ले। वहीं दोस्तों शोएब मलिक ने बात करते हुए कहा कि हमें तो लगता था कि भारत पहला टेस्ट मैच हार जाएगा, लेकिन ashwin जडेजा की बल्लेबाजी के बाद गेंदबाजों ने भी अपना प्रचंड रूप दिखाया। Bumrah ने विकेट निकाला तो akashdeep ने मैच को पलट दिया। बचा कुचा काम सिराज ने कर दिया। जबरदस्त टेस्ट मैच देखने को मिल रहा है। मैं जितनी भी तारीफ करूं भारतीय खिलाड़ियों की कम है। सिराज और Bumrah के सामने बड़े बड़े बल्लेबाज घुटने टेक बैठते हैं। ये दुनिया के सबसे खतरनाक गेंदबाजों में गिने जाते हैं, तो बांग्लादेश उनके सामने कहीं भी नहीं टिक नहीं पाती है। ऐसे ही पता था कि बांग्लादेश का कुछ नहीं होने वाला है। तो दोस्तों आप इन दिग्गजों के बयानों पर क्या कहना चाहते हो, हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा और ऐसी ही शानदार खबरों के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
हुई गेंदबाजी से ऐसा सितम बांग्लादेश पर ढाया कि घमंडी बांग्लादेशी बल्लेबाजी क्रम की धज्जियां उड़ाते हुए उन्हें नेस्त नाबूद करके रख दिया। तो आखिर कैसे Bumrah के विध्वंस के बाद akashdeep की बेरहम गेंदबाजी के आगे बेबस नजर आए बांग्लादेशी बल्लेबाज। अपनी खौफनाक बल्लेबाजी से कैसे इन दोनों खिलाड़ियों ने पहले सेशन में ही बांग्लादेशी क्रिकेट टीम को ढेर कर दिया। उनकी घातक गेंदबाजी से लेकर बांग्लादेश की बर्बादी का मंजर, इस दूसरे दिन के पहले सेशन की पूरी हाईलाइट का वीडियो तो हम आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आप भी Bumrah के फैन हैं, उन्हें खतरनाक गेंदबाज मानते हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों, 40 दिनों के लंबे इंतजार के बाद भारत और बांग्लादेश के बीच के मैदान पर रोमांचक पहले टेस्ट का घमासान शुरू हो चुका है। इसके पहले दिन शुरुआत में तो बांग्लादेशी गेंदबाज खासतौर पर हसन महमूद ने भारत के टॉप ऑर्डर की धज्जियां उड़ा दी। रोहित कोहली से लेकर गिल का बल्ला भी फ्लॉप रहा। हालांकि मध्यक्रम में rishabhpant ने 39 और yashasvijaiswal ने 56 रनों की पारी खेलकर टीम इंडिया को संभाला। तो आखिरकार आखिरी के सेशन में तो ravindrajadeja और ashwin की जोड़ी ने तांडव ही मचा दिया। टेस्ट को T20 बनाते हुए इन दोनों खिलाड़ियों ने बांग्लादेश को ऐसा धोया कि जब एक समय भारत का स्कोर 144 रनों पर 6 विकेट हो चुका था, तो वहां से टीम इंडिया की नैया पार लगाते हुए पहले दिन का खेल खत्म होने तक इन्होंने